Hello friends, welcome to my channel Truth Of Share Market. So अगर हम तीन दिन का डेटा देखें तो तीन दिन से क्या हो रहा है कि आपका जो विक्स है वो डाउन हो रहा है एंड विक्स डाउन हो रहा है, मार्केट थोड़ा बहुत नीचे हो रहा है, थोड़ा बहुत ऊपर हो रहा है, बट उसकी वजह से आपका क्या हो रहा है, आपका कॉल पुट दोनों डिके हो रहे हैं। एंड ये कब तक कंटिन्यूस चल सकता है एंड कब जाके आपको थोड़ी राहत मिलेगी, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा चीज़ों पर ध्यान देना है। डेटा जो बिल्डअप हुआ है दैट इज़ बुलिश, बट हाँ प्रीमियम ज़रूर डिके हो रहे हैं, है ना। तो इस चीज़ पे थोड़ा सा फोकस करना। जब तक इवन विक्स डिके हो रहा है तो आप कम क्वांटिटी से ट्रेड करें, जब स्टेबल हो जाए तब आप ट्रेड स्टार्ट करें ना। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है, सो प्लीज़ ज्वाइन करना। स्टार्ट करते हैं with big player data. Big player data की बात करूँ, कैश मार्केट में आज भी इन्होंने फोर्टी वन थाउजेंड की सेलिंग की है, फोर्टी वन हंड्रेड की, ठीक है। थर्टी सेवन हंड्रेड की इन्होंने बाइंग की है डी आई एस ने कैश मार्केट में, ठीक है। इंडेक्स फ्यूचर की बात करूँ, छोटी सी बाइंग यहाँ पर है और स्टॉक फ्यूचर की बात करें तो स्टॉक फ्यूचर में भी बाइंग है थ्री थाउजेंड करोड़ की, ठीक है। तो यहाँ पर भी आपकी थ्री थाउजेंड करोड़ की बाइंग है। Nifty यानी इंडेक्स ऑप्शन की बात करूँ तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड करोड़ की बाइंग है, यानी अब ये नीचे आ चुका है, विक्स तीन दिन से डिके होता जा रहा है, है ना। तो ये ऑलमोस्ट दस पंद्रह परसेंट टूट चुका है। अब यहाँ पर इसके बाद जब टूटने के बाद इन्होंने ऑप्शन बाय किया है। ऑप्शन बाय करने का मतलब कि एक बड़ा मूवमेंट ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं आइदर इन बुलिश डायरेक्शन और बियरिश डायरेक्शन, ठीक है। जो फ्यूचर का डेटा बिल्डअप किया है इन्होंने, ये ये इन्होंने बुलिश के लिए बिल्डअप किया है, ठीक है। अगर कोई न्यूज़ एज सच नहीं आती ग्लोबली तो कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट ऊपर जा सकता है, है ना। Nifty BANKNIFTY दोनों में बिल्डअप किया है, ऑप्शन बाय किया है, मतलब एक बड़ा मूवमेंट यहाँ एक्सपेक्टेड है। मिड कैप Nifty में भी इन्होंने बाइंग की है तो मिड कैप Nifty में भी एक आपको बड़ा मोमेंटम दिख सकता है, ठीक है। तो अच्छा खासा यानी ऑप्शन बाइंग की, यानी एक बड़ा मोमेंटम तो इन्होंने एक्सपेक्ट कर रखा है नेक्स्ट वीक के लिए। बस आपको क्या ध्यान रखना है, आपको नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी में ट्रेड नहीं करना, यानी जैसे मंडे में अगर आप ट्रेड करें तो बैंकेक्स और मिड कैप Nifty की एक्सपायरी होती है, तो आप कोशिश करें कि यार उसकी नेक्स्ट एक्सपायरी में ट्रेड करें, ठीक है, सो that decay कम होगा। कभी कभी क्या होता है, फंसा देते हैं, जैसे दो तीन दिन से फंसा रहे हैं, क्यों फंसा रहे हैं, विक्स भी डाउन कर रहे हैं और फंसा भी रहे हैं ना, सो that option sellers का नुकसान हो, ठीक है। तो एकदम ये मोमेंटम आएगा एंड किस डायरेक्शन में आता है, ज़्यादा चांसेस हैं बुलिश डायरेक्शन में आएगा, बट हाँ ग्लोबल मार्केट के सेंटीमेंट कुछ भी हो तो चेंजेस आ सकते हैं। लेवल टू लेवल ट्रेड करोगे तो दिक्कतें नहीं रहेंगी। अगर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के ऊपर निकलता है तो twenty five thousand one hundred ten and two hundred ten, ये दो टारगेट आपको अपवर्ड डायरेक्शन में मिलेंगे।
बस यहाँ पर इतना याद रखना है कि ये twenty four thousand nine twenty के नीचे नहीं जाए। अगर नाइन ट्वेंटी के नीचे जाता है तो फिर twenty four thousand eight hundred and twenty four thousand six ninety तक के टारगेट फिर से देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो फिर क्या होगा, फिर ये डबल बॉटम स्ट्रक्चर बन जाएगा, ठीक है। तो अगर इसके नीचे होगा तो बेरिश होंगे, इसके ऊपर होगा तो बुलिश होंगे, ठीक है। क्वांटिटीज़ कम रखेंगे सो दैट क्योंकि साइडवे यानी मार्केट रुक सकता है, अगर रुके तो हम लॉस में कम हो, बट हाँ डायरेक्शन क्लियर रखना है कि इसके ऊपर बुलिश है, इसके नीचे बेरिश है। नेक्स्ट अगर हम बात करें so that is about BankNifty. BankNifty ने कल भी मोमेंटम दिया और वापस आके उसी रेंज में फंस रहा है। तो fifty one thousand two seventy के ऊपर निकलता है तो फिर से सिक्स हंड्रेड और fifty two thousand forty nine यानी फिफ्टी तक का टारगेट इस बुलिश डायरेक्शन में रहेगा। बट कब? जब ये टू हंड्रेड सेवेंटी के ऊपर रुकेगा तो, ठीक है। नाइन हंड्रेड के नीचे जाता है BANKNIFTY तो फिर आपको four hundred and forty nine thousand nine fifty तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। कब? जब फिफ्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड। अब देखो फिफ्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड और fifty one thousand two seventy इसके बीच में रहता है तो हमें बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करनी। इस चीज़ को याद रखना, इतना करोगे तो बेनिफिट में रहोगे। यानी इसके बीच में है तो क्या होगा, कॉल पुट दोनों डिके होते रहेंगे। ऊपर जाएगा यहाँ पर फंसेगा तो कॉल डिके तो होगा बट उतना नहीं होगा, यानी कॉल पुट एकदम डिके हो जाएगा और कॉल डिके नहीं होगा, चाहे बढ़े नहीं, है ना। तो छोटा मोटा डिके या छोटा मोटी बढ़ेगा। इसके नीचे जाता है तो कॉल बिल्कुल डिके हो जाएगा, पुट डिके नहीं होगा। तो थोड़ा इन चीज़ों को ध्यान रखना है ना, यानी हमें किस वे में ट्रेड करना है। ऐसा नहीं ज़बरदस्ती ट्रेड करना है, यहाँ है बुलिश हो जाए बेरिश हो जाए, नहीं। इस रेंज में तो बिल्कुल कुछ नहीं करना। जब इस रेंज को तोड़ेगा तब हम नेक्स्ट टारगेट के लिए प्लान करेंगे। तो इस लेवल को तोड़ेगा तो इस लेवल के लिए, इस लेवल को तोड़ेगा तो इस लेवल के लिए, इस वे में आपकी प्लानिंग होनी चाहिए, ठीक है। डेटा समहाउ थोड़ा बुलिश है, थोड़ा नहीं अच्छा खासा बुलिश है, बट हाँ मार्केट है, ग्लोबली अगर कुछ भी चेंजेस आते हैं तो मार्केट मूवमेंट चेंज कर सकता है। सो हम भी चेंज हो जाए, कब हो जाएंगे? जब ये नीचे वाले लेवल टूटे। तो आपको लेवल याद होने चाहिए, ये सारे लेवल याद होने चाहिए ना, कहाँ क्या लेवल है, ये टूटा तो कौन सा लेवल पे जाएगा, ये चीज़ें याद होनी चाहिए। आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होंगी। क्लियर हैं तो please like and comment. Thank you.